एक दौर था जब गया के इमामगंज की गिनती बिहार के अति नक्सल प्रभावित क्षेत्र में हुआ करती थी और इस क्षेत्र के युवा गलत रास्ते पर जा रहे थे। लेकिन पिछले कुछ वर्षों में इस क्षेत्र में काफ़ी बदलाव हुआ है और खेल के माध्यम से इस क्षेत्र के युवा अब अलग पहचान बना रहे हैं। दरअसल पिछले दिनों गया के खेल परिसर में खेले गए डिस्ट्रिक्ट लेवल कई गेम्स प्रतियोगिता में इस क्षेत्र के दर्जनों बच्चों का चयन राज्य स्तरीय टीम में हुआ है। इसके पहले भी इस क्षेत्र के कई ऐसे खिलाड़ी हैं जो राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपनी पहचान बना चुके हैं तथा राज्य और देश के लिए मेडल भी लाए हैं। कितने बच्चे हैं जो कहाँ कहाँ गए हैं खेलने?
मेरे अभी स्कूल के और मेरे कैंपस के पाँच बच्चे जो हैं वो ने, नेपाल से जीत कर आए हैं जो कि पोखरा में टूर्नामेंट हुआ था। और तीन देश को हराकर उन्होंने कबड्डी में अपना जीत हासिल किया।
अंतर्राष्ट्रीय Under fourteen
जी। Under fourteen age categories.
Kabaddi में है।
जी।
इसके अलावा और कौन सा गेम्स यहाँ पे बच्चे हैं?
और हमारे बच्चे भी जो रितिका राजदांगी है जो कि दिल्ली पब्लिक स्कूल की छात्रा है उन्होंने जैवलिन में डिस्ट्रिक्ट में फ़र्स्ट किया और इन्हें स्टेट के लिए सिलेक्शन हुआ है जो कि दो मई को पटना पाटलिपुत्र कम्प्लेक्स में आयोजित होने वाली है।
स्टेट लेवल के लिए।
और उसी तरह सृष्टि जो है वो सिक्सटी मीटर रेस में थर्ड लाकर अपने प्रखंड का नाम रोशन की, अपने ज़िला में थर्ड पोजीशन पर लाकर और स्टेट के लिए सिलेक्ट की।
हम्म,
तीसरा जो परी है, ये थोड़ा सा के लिए अपना जैसे होता क्या है कि थोड़ा बोला गया ना स्मॉल नॉलेज is dangerous तो थोड़ा कम ही था तो अगले बार इसके सुधार होगा, लेकिन ये भी अपना लॉन्ग जंप में थर्ड लाई और सिलेक्शन के लिए ये।
हम्म। आप
मैं क्लास सेवन में पढ़ता हूँ। हम लोग कबड्डी टीम हम लोग इंडो नेपाल खेलने गए थे जनवरी में। हम लोग वहाँ पर गोल्ड मेडल जीत कर लाए।
अंडर अंडर फोर्टीन अब आगे क्या है इसमें?
अंडर फोर्टीन। आगे हम लोग को ग्वालियर मैच है, मध्य प्रदेश मई में है, जून में।
जून में। वहाँ पे अंडर फोर्टीन से ही हुआ सिलेक्शन किस गेम्स में आप खेलने गई थी गया?
अंडर फोर्टीन।
Long jump.
Long jump में। तो क्या रिज़ल्ट आया वहाँ पे?
मैं थर्ड आई हूँ।
थर्ड आई हूँ। तो कितना वहाँ पे लॉन्ग जंप में कितने मीटर आप फिफ्टीन मीटर।
फिफ्टीन मीटर।
तो क्या सिलेक्शन हुआ इसमें? आगे सिलेक्शन हुआ?
यस सर, मैं बिहार टीम के लिए पटना खेलने जाऊँगी स्टेट लेवल पर।
स्टेट लेवल खेलने जाएँगे। कब जा कौन सा गेम्स के लिए आपका सिलेक्शन हुआ? कहाँ?
Race race
race कितना मीटर के लिए?
sixty metre race हाँ।
sixty metre race. तो कहाँ के लिए सिलेक्शन हुआ है
State level Patna हाँ।
state level के लिए। गया से सिलेक्शन हुआ था? गया गई थी खेलने?
यस सर हाँ गया खेल परिषद।
खेल परिसर। डिस्ट्रिक्ट लेवल से तो आप तो स्टेट भी खेलेगी।
यस सर
कब से गेम्स है start?
two June yes sir.
Two June. Thank you. इसमें आपका सिलेक्शन हुआ है कहाँ?
जैवलिन थ्रो पटना के लिए स्टेट लेवल में।
स्टेट लेवल के लिए सिलेक्शन हुआ है।
यस सर
इसके पहले कहाँ खेलने गई थी आप?
गया खेल परिषद में।
तो उसमें क्या रिज़ल्ट आया?
फ़र्स्ट पोजीशन पे आई गोल्ड मेडलिस्ट।
गोल्ड मेडलिस्ट थी।
यस।
तो अब कब जाना है स्टेट के लिए खेलने?
दो मई को जाना है पटना में।
दो मई।
जून।
दो जून को।
यस।
नमस्कार। सर, मैं ये कहना चाहती हूँ कि चाहे गाँव हो, चाहे शहर हो या गया हो या कोई दूसरी शहर, इंडिया में सभी को मौका मिलना चाहिए खेल के माध्यम से या पढ़ाई के माध्यम से आगे बढ़ने का। हमारे बच्चे बहुत एक्टिव हैं, बहुत ही होशियार हैं। ये पढ़ाई में भी अपने हुनर को पहचान बना रहे हैं और खेल कूद में भी हुनर को पहचान बना रहे हैं। ये ऑलरेडी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जीत कर आ चुके हैं नेपाल से, इंटरनेशनल टूर्नामेंट को जीते थे और अभी डिस्ट्रिक्ट लेवल पे इन लोगों ने विजेता प्राप्त की है। यहाँ खेल रहे बच्चे, बच्चों में से डिस्ट्रिक्ट लेवल के विनर्स भी हैं, आप देख सकते हैं। तो हम चाहते हैं कि हमारी स्कूल और ये राज्य तरक्की करे।
यहाँ भिन्न भिन्न तरह के जो है से खिलाड़ियों के समस्या से जूझना पड़ रहा है। सबसे बड़ी एक खिलाड़ी का जो है उसका घर जो है प्लेग्राउंड होता है या स्टेडियम होता है। और दुर्भाग्य की बात है कि इस क्षेत्र में ना कोई अच्छा जो है से स्टेडियम है और ना कोई प्लेग्राउंड है। और शायद चिंतन और मंथन की ज़रूरत है, जो अभी यहाँ के माननीय विधायक हों या माननीय संसद महोदय हों या फिर डीएम साहब को भी इस पर देखना चाहिए कि किस ढंग से, क्योंकि इतना प्रतिभावान जो है खिलाड़ी यहाँ से निकल रहे हैं तो एक सपोर्ट और सहयोग की ज़रूरत है।
बता दें कि इमामगंज का जो इलाका है वो नक्सल प्रभावित इलाका है, लेकिन इस क्षेत्र में प्रतिभावान खिलाड़ियों की कमी नहीं है। ज़रूरत है इस क्षेत्र में एक खेल का मैदान का निर्माण हो ताकि और भी जो है प्रतिभावान खिलाड़ी उभर कर सामने आ सके। गया से News18 के लिए कुंदन कुमार।